अगर कोई क्वेरी हो तो प्लीज आप चैट बॉक्स में टाइप कर सकते हैं रोहन शिंदे हैं मेरे साथ टीम मेंबर तो वह आपको रिप्लाइ दे देंगे अधर्वाइज जब सेशन एंड होगा तब मैं आप सभी को अन्म्यूट करके आप जितने भी कोईशन्स चाहें हैं कोई डाउट होंगे तो वह आप डिसकस कर सकते हैं तो आज का अजेंडा हमारा जो है वह हम पहले देखेंगे वाट इस जोन जोन एक बहुत कॉमन टर्म है बहुत कॉमन वर्ड है जब हम इंट्रूजन अलार्म सिस्टम की बात करते हैं तो जोन क्या चीज होती है वो देख तो आ गया अब सेंसर को कनेक्शन किस किस टाइप में करना है ठीक है वो भी अलगलग के टेगरी की होते हैं अलगलग टाइप के कनेक्शन होते हैं तो वो किस टाइप के होते हैं वो देखेंगे जोन टाइप मतलब जोन टाइप का मतलब क्या है जोन पहले पहले तो हम जोन देखेंगे zone क्या है फिर sensor देखेंगे फिर तो ये सारी चीज़े one after another आएंगी तो हम ये सारा चीज़े आज समझेंगे अच्छे से और last में हम थोड़ा बहुत vintech software से भी समझेंगे related to the programming part okay so first of all what is zone so zone किसे कहते हैं so अगर हम intrusion alarm system में अगर हम zone की बात करें तो simply एक कोई भी हमारा sensor जो हम connect करते हैं install करते हैं at site पे एक sensor को एक zone कहा जाता है ठीक है तो मतलब one detector और one device is equal to one zone और अगर हम इसे technical language में बोलें तो simply a circuit और a loop with a switch in it and the switch is the detection device तो मतलब हम एक example लेते हैं residence house का अब की बार मैं लेता हूँ टू बी एच के house जिसका total area है 1000 square feet area ठीक है टू बी एच के 1000 square feet area मैंने अगर लिया तो अगर इस area में मुझे intrusion detection system देना है तो मुझे सारे entry exit points को protect करना होगा और किंसे मैं protect करूंगा using sensors तो मान लीजिए टू बी एच के नॉर्मल अगर मैं एक house की बात करों जो हमारा 1000 square feet area में बना हुआ है वहाँ पे दो या तीन openable doors होंगे उसमें फिर कुछ fixed windows भी होंगी कुछ openable windows भी होंगी तो यह सारे areas को मुझे protect करना है तो अब इन सभी areas में मैं कोई particular type का sensor लगाऊंगा ठीक है जिसको कहा जाता है detection device तो वह sensor basically हर एक sensor मेरा एक zone रिप्रेजेंट करता है इसको कहा जाता है zone तो अगर हम अब यह zone को as a electric circuit में देखें तो वह किस type का दिखता है वह कुछ इस तरह से रहता है अगर आप control panel पे देखेंगे just a minute मैं अपना pointer ज़रा change कर दूँ तो कर आप control panel में देखेंगे तो control panel में कुछ zone terminals इस तरह से दिखाई देते हैं कहीं पर आपको दो टर्मिनल का zone दिखेगा कहीं पर आपको चार टर्मिनल का zone दिखेगा करें जो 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 होते हैं वह कुछ इस तरह से दिखाई देंगे तब तब यह control panel को represent करके दिखाया गया और जो sensor होता है वह कुछ इस तरह से दिखाई देता है जो internal terminals होते हैं वह इस तरह से होते हैं कुछ alarms लिखा होगे दो terminal पे दो terminal पे टैंपर लिखा होगा तो as it is alarm वायर आपने alarm की zone में connect कर देना है टैंपर वाले जो terminals है वहां से दो वायर लेके टैंपर टर्मिनल में connect कर देना है तो यह मेरा एक basically zone configuration या zone connection हो गया ठीक है अब इसमें हम देखेंगे और कितनी variety से हम connections कर सकते हैं और उनका क्या use है यह तो मैंने just simple connection कर दिया दो वायर ली alarm terminal sensor से zone terminal alarm में connect कर दिया ऐसे ही दो वायर मैंने tamper की लिए as it is मैंने tamper terminal में connect कर दिया तो simply मेरी four core की cable यहाँ पर use हो गई गई correct यह देखें यह जो मेरा circuit या जो loop बना इसी को बोला गया है as a detection device और जैसे ही यह मेरा circuit break होता है तो क्या होता है alarm generate हो जाकर correct तो यही basically एक हमारा inclusion detection system में zone की definition होती है अब कितने type के zones या sensors होते है first of all तो sensors आप सभी को पता होगा हमने बहुत बार इस particular चीज़ पर हमने trainings भी करी है जो हमारी weekly trainings होती चलती आ रही है last 2,5 मीने से अब तो उसमें हमने topic cover किये थे wired solution के उपर then हमने 8 week पूरा रखा था wireless solution के उपर तो type of sensors कितने होती है दो type के होते है wired and wireless wireless का मतलब है वो battery operated रहते है sensors इसके अंदर हमें wiring connection करने की जरूरत नहीं होती लेकिन जो wired sensors होते हैं उसमें हमें wiring connection करने की जरूरत पड़ती है ठीक है और ये wired कहां connect होती है जो हमारे hardware terminals हैं जिनको हम बोलते है zone terminals वहाँ पर हमें connections करने होते है wired sensors के अब देखते हैं कि कितने type के wired sensors आते हैं क्योंकि हमारा जो आज का mainly topic है वो है wired zone wiring and zone type तो हम zone wiring जो हम specifically समझने जा रहे हैं वो हम wired sensors की समझेंगे क्योंकि wireless में तो wire होती ही नहीं है तो वहाँ पर zone wiring का कोई मतलब ही नहीं रह जाता ठीक है तो zone wiring हम समझते हैं हमेशा wired sensors के अंदर wired sensors दो type के आते हैं एक आता है non powered sensor और दूसरे आते हैं powered sensor मतलब non powered मतलब इन सभी sensors को power की requirement नहीं होती ठीक है in simple language तभी उनको बोला गया non powered right side पर जो आप sensors देख रहे हैं इन सभी sensors को power की भी requirement होती है ठीक है तो simple term में अगर मैं बोलू यह जो सभी sensors है यहाँ पर मुझे positive negative नहीं देना सिर्फ zone connection समझना है लेकिन जो यहाँ right side वाले जो मेरे sensors है जहाँ पर मैं अपना cursor को move कर रहा हूँ इन सभी sensors को मुझे positive नेगटिव power देनी है और कौन सी power देनी होती है 12 volt DC तो इनको मुझे power की इन sensors को power की requirement होती है activate होने के लिए right okay so अब हम देखते हैं इन सभी sensors को जो भी आपने दोनों टाइप की देखे non powered and powered इन दोनों टाइप की sensors को connections कैसे करना है पैनल के अंगर right so आप सभी को पता होगा कि टेक्सी कॉम में five categories आती है panels की right starting with the smallest one जो सबसे छोटा panel है वो है elite 24 और आज हम इसी के ऊपर समझेंगे elite 24 control panel पे की connections कैसे होते हैं तो elite 24 सबसे smallest panel है then second category आती है elite 64-w की ठीक है इन दोनों panels में इन दोनों panels में जो zone terminal होते हैं वो दो terminal के zones होते हैं और right side पे आप जो category देख रहे हैं पहला यहां पे लिखा गया है elite 88, 168 तो यह metal body के panels होते हैं और जो 8 xp expander होता है और इसके साथ साथ हमारे जो keypad होते हैं क्योंकि keypad में भी दो हमारे wired zones मिलते हैं यह तीनों जो हमारे modules हैं इन सभी में four terminal zones होता है तो यह major difference है हमारे polycarbonate body panels में और metal body panels में या फिर zone expander में तभी इन्हें जो left side वाले जो category है दो panels elite 24 और elite 64-W इन्हें grade 2 panel कहा जाता है और यह use होते है smaller areas के लिए not more than 5000 square feet area अगर 5000 square feet area से जएदा बड़ा area है माननीचे 10,000 square feet area 20,000 या 1,000,000 या 2,000,000 square feet area तब हम हमेशा metal body panel use करते हैं और metal body panel या फिर zone expander या जो हमारा keypad होते हैं यह तीनों जो आते हैं यह हमारे grade में divert हो जाएगा grading आप इस तरह से समझिए कि जितनी higher grading होगी उतना high security level होगा उस particular product ले ठीक है अब इसका मतलब यह नहीं है कि टेक्सी कॉम में जैसे मैंने आपको बताया कि यह grade 2 panel है और right side वाले grade 3 है तो यह नहीं है मतलब कि इसमें security level मतलब है ही नहीं या यह बहुत कम है ऐसा नहीं है लेकिन obviously यह grade 2 है तो security के जो मतलब कहने का मतलब यह जैसे features अगर मैं बोलो security के तो वो थोड़े इसमें से कम होते है अब किस sense में कम है जैसे zone terminal जो आप देख रहे है वो two two terminal के zones है four terminal के नहीं है इस type के security features ठीक है और यहाँ पर अगर आप देखेंगे zone terminal four four terminal का zone है जो grade 3 हमारे devices होते है इसके लावा और क्या difference होता है grade 2 systems में 1.5 ampere SMPS होता है और grade 3 systems में हमारा 2.5 ampere SMPS होता है तो आप समझ रहे हैं जो security के features है वो design किये गए है location wise किस type की site है उस type की site के according हम वो panel recommend करते हैं अगर मैं 2BH के घर की बात कर रहा हूं 1000 square feet area में मेरा घर बना हुआ है 2BH के तो 2BH के के लिए मेरा इन दोनों panels में से कोई भी एक panel sufficient है उसके लिए मुझे grade 3 पर जाने की जरूरत नहीं है क्यों? क्योंकि इनी दो panel में से कोई भी मैं एक panel लोंगा और वहां पर मैं full proof security दे सकता हूँ लेकिन अगर कोई मेरा warehouse है जो 50,000 square feet area में बना है या फिर कोई factory area है जहां का environment बहुत हार्श है है न हीट अप एंड डाउन होती रहती है टेंपरेचर अप एंड डाउन होता रहता है तो वैसे environment के लिए आपको metal body panels लेने ज़रूरी है इसलिए ये grade 3 कहलाते हैं अब इन में connections कैसे कैसे करने है grade 2 system में कैसे connections होते हैं और grade 3 systems में कैसे connections होते हैं let us understand this thing so friends अब next चीज आती है क्योंकि connections मैं आपको थोड़ा बार में बताऊंगा वो मैं आपको live demonstration में करके दिखाऊंगा कि connections कैसे करने हैं ठीक है connections के बाद हमने अभी ये देखा कि zone terminal कैसे दिखते हैं राइट यहाँ पे two terminal zone है और यहाँ पे four terminal zone है और अभी हमने इससे पीछे देखा था कि दो टाइप के sensors आते हैं एक जो without power चलते हैं number two जिनको हमें power भी देनी होती है ठीक है अब power हम कहां से देंगे वही यहाँ पे चीज दिखाई गई है तो power हम देते हैं aux terminal से अभी aux terminal भी अवेलेबल होते हैं control panel में या फिर हमारे zone expanders में राइट सेट पे भी control पैनल में हमारे aux terminals available होते हैं छोटे जो panels होते है है या फिर zone expander होते हैं छोटे उने single positive terminal होता है और single negative terminal होता है लेकिन vient 64 W या इससे बड़ा जो panel आते है Monsieur 88 168 पी itself 200 xp यह सभी Controle panels के अंदर दो दो टर्मिनल के तो टर्मिनल positive मिलेंगे और दो टर्मिनल negative मिलेंगे त्जांए तो थूड़ा आपको इसमें additional terminals मिलते हैं क्योंकि थोड़ई बड़े पैनल्स होती है अब समझते हैं कि what is zone wiring तो देखिए एक बहुत simple सी चीज होती है और example जैसे अगर हम अपने let's say अपने office में बैठे हैं office में जैसे ही बैठते तो हम switch on करते हैं कि lights on हो जाए है ना so internally basically क्या हो रहा होता है internal circuit में वहाँ पे एक loop create हो जाता है circuit पूरा बन जाता है circuit पूरा close हो जाता है जिससे क्या होता है electricity flow करने लग जाती है तो जैसी circuit complete हो जाता है lights on हो जाती है और जब हम office से चले जाते हैं evening के time में मान लीजिए हमारी हमारा off हो गया तो हमने switch off कर दिया तो जैसी switch off करते हैं क्या होता है circuit break हो जाता है तो जैसी circuit break हुआ electricity flow खतम हो गया और lights off हो जाती है तो कुछ इस तरह से ही हमारे residence में भी होता है सभी जगा पर इसी तरह से circuit होते हैं तो कुछ इसी टाइप के circuit हमारे intrusion detection system में भी होते हैं अब आपने देखा होगा कि जो जो कभी भी intrusion detection system में आपने किसी भी brand पे work किया हो चाहे टेक्सी कॉम किया हो चाहे third party कोई भी panels हो उनमें अलग-लग states होती है जैसे जब alarm होता है तो हम कहते हैं zone alarm में है या फिर area alarm में है अगर कोई tamper होता है tamper मतलब किसी ने wire cut कर दिया या किसी नहीं है किसी ने उस particular sensor को open कर दिया तो tampering कर दी है ना मतलब किसी ने छिड़ा खानी करी है तो आपको तब कौन सा alert मिलता है zone tamper alert मिलता है correct अगर कोई fault में आ जाता है अगर कोई sensor fault में आ जाता है तो आपको zone fault वहाँ पर alert मिलता है या फिर अगर माली जी बिलकुल secure mode है मतलब मेरे sensors वहां installed है और अभी कोई भी activity नहीं हो रही तो वो secure mode में होता है तो यह जो अलग-लग modes होते है sensors के या फिर zones के यह identify कैसे होते है टेक्सी कॉन panels में अलग-लग resistance value पे यह different different modes define किये गए है ठीक है अब हम वो different values देखते है resistance की जिस जब वो कभी भी resistance value match करती है तब मेरा particular zone उस state में वहां पे आपको show कर देता है कि वो कौन सा state है alarm है fault है temper है यह secure है तो जब कभी भी for example अगर मैंने कोई door पे magnetic contact लगा रखा है और door मेरा close है तो इसको बोलते है secure mode और secure mode में आपकी जो resistance value वहां पे detect होगी वो होगी 2k2 मतलब zone 1 पे मैंने एक sensor लगाया magnetic contact और वो magnetic contact को मैंने जो program किया है उसको मैंने normally close type नहीं किया उसको मैंने end of line mode में किया है अब ये mode कैसे होता है इसमें क्या-क्या होती है चीजे वो मैं आपको भी थोड़ी देर में दिखाऊंगा तो वो mode जब मैं select करता हूँ उसके बाद आप literally देख सकते हैं अपने keypad में कि वो particular zone पे उस time पे क्या resistance value आ रही है ठीक है तो यही कहा गया है यहाँ पे जब वो secure mode में होता है उस time पे वो resistance value डिटेक्ट कर रहा होगा 2k2 नमबर 2 जब active mode में है active मतलब alarm state में है ठीक है तब तब वो resistance value डिटेक्ट कर रहा होगा 6k9 नमबर 3 जब tamper हो गया tamper मतलब किसी ने wire cut कर दी for example sensor की तब वहाँ पे infinite resistance हो जाएगा है ना तब आप वहाँ पे value यहाँ पे detect करेंगे तो आपको greater than 65k के दिखा रहा होगा नमबर 4 अगर zone fault में चला गया मतलब sensor faulty हो गया तब वहाँ पे resistance दिखाएगा 4k4 ठीक है तो यहाँ पे जो मैंने आपको different resistance value दिखा रहा हूँ कि आप यह zone पे जाके check कर सकते हैं तो यह programming के अंदर आप उस particular value को जाके exactly match करके देख सकते हैं कि क्या मेरी resistance value वहाँ पे आ रही है ठीक है ओके तो friends अब हम समझते हैं एक example देखके कि sensors जो मैंने अभी आपको बताए अलगलग resistance value वहाँ पे आपको मिलेगी तो ठीक है वो मुझे मिल गई लेकिन internally वो circuit बना कैसे हुआ है आईए वो देखते हैं तो internally आपके दो resistors use हो रहे होते हैं इसको बोला जाता है end of line वाइरिंग सभी बहुत ध्यान से सुनिएगा इसको जो wiring टाइप बोला जाता है वो बोला जाता है end of line तो टेक्सी कॉम में अलगलग टाइप से आप zone wiring कर सकते हैं नमबर वन नॉर्मली close नमबर टू नॉर्मली open नमबर थ्री डबल पोल अबलिक EOL end of line नमबर फोर ट्रिपल end of line और नमबर 567 अलगलग resistance value इन केस अगर आप कोई third party sensors connect करते हैं तो और वो sensors अलगलग value पर detection करते हैं तो आप वैसा भी select कर सकते हैं तो टेक्सी कॉम में बहुत ज़्यादा आपको flexibility मिलती है customization करने की ठीक है हमने आज तक I am sorry to say लेकिन हमने आज तक सिर्फ normally close type में ही wiring करी है है ना मैं installer point of view से बात कर रहा हूं जो समारे system integrated partners आज ट्रेनिंग ले रहे हैं उन्हें भी पता होगा उन्होंने mostly सभी sites में सिर्फ और सिर्फ N C या N O टाइप में ही connections करें हैं और उन्हें वही पता है लेकिन अगर मैं टेक्निकली बात करूं तो सबसे worst type की wiring होती है normally close type of wiring वर्स क्यों बोल रहा हूं क्योंकि इसमें आपको false अलाम आने के सबसे ज़दा chances होते हैं क्यों क्योंकि हम क्या करते हैं एक zone पे multiple sensors लगा देते हैं हम एक zone पे एक sensor नहीं लगाते अगर मैं पूछू कितने लगाते हैं अरे कोई limit ही नहीं है सर जदने मर्जी लगाओ आठ दस पंदरा पीस कोई दिक्कत ही नहीं आपको zone मिल गया बस लगा दो अगर आप ऐसा करते हैं या करते आएं हैं तो आप गलत कर रहे हैं आपको सबसे ज़दा false alarm ऐसी साइटों पे ही मिलेंगे ठीक है क्योंकि नमबर वन मल्टिपल सेंसर लगा रखे हैं मुझे पता ही नहीं चलेगा कौन से सेंसर से अलाम आ गया और नमबर टू सिर्क एंसी टाइप में आपने वायरिंग कर रखी हैं एंसी मतलब विदाउट एनी रिजिस्टेंस मैंने सिंप्ली दो वायर्स पकड़ी और मैंने connection कर दिए लेकिन अगर आप चाहते हैं intrusion detection system जब कभी भी मैं install करूं तो वो पूरब परफेक्ट तरीके से होना चाहिए कोई मुझे बाद में problem ना आए maintenance से related मैं बार-बार वहाँ site पे visit कर रहा हूं unnecessarily मेरा efforts जा रहे है time जा रहा है manpower waste हो रहा है तो परिशानी अगर आप अपन मोड में ही करा करिए ठीक है तो EOL मोड में किस तरह से होती है internally क्या होता है आईए समझते तो टेक्सी कॉम में दो different resistance value पे detection होती है ठीक है एक होती है 4k7 resistance value जिस पे alarm alarm हमें मिलता है और दूसरी resistance value होती है 2k2 जिस पे हमें tamper मिलता है ठीक है तो यह दो resistors किस तरह से लगे होते हैं यह वाला जो पार्ट है इतना वाला सभी मेरा cursor अगर देख रहे हैं इतना वाला जो मेरा part है यह मेरा sensor का internal part है sensor की जो अंदर internal circuit होता है वह वाला part मैं यहां पे explain कर रहा हूं ठीक है तो ध्यान से समझेगा connections कैसे करने होते हैं अगर यह चार टर्मिनल का zone है तो first and fourth terminal पर आप connection करेंगे और sensor का connection कैसे होगा यहां पर 4k7 आपको across जिसको parallel भी बोलते हैं across लगाना होगा इसके बाद 2k2 आपको series में लगाना होगा ठीक है तो यह मेरा internal circuit कुछ इस तरह से होता है अब देखते हैं different states जब मेरा secure mode है secure mode में वो resistance value concentrated करेगा 2k2 ठीक है यह वाली value जब active mode है active मतलब जब alarm state में है तब कितनी resistance value detected कर रहा होगा 4k7 प्लस 2k2 मतलब 6k9 ठीक है और third state है tamper state जब tampering होगी किसीने wire cut कर दी तो अगर wire cut कर दी तब मेरा infinite resistance वहाँ पर detection होगा जिसकी value होती है more than 65k तो यह हम different values वहाँ पर detect कर सकते हैं जब मैं EOL mode में wiring करता हूँ मुझे अलग से resistors लगाने की जरूरत नहीं है टेक्सी कॉम के sensors के अंदर ही resistance होते हैं मुझे बस dip switches से on करना है और मुझे simply दो wires लेके zone में connection कर देना है बस connection मुझे बस दो wires से ही करना है मुझे अलग से resistor नहीं लगाना क्यों नहीं लगाना 90% of the sensors जो टेक्सी कॉम के हैं उन में sensors के अंदर ही in build resistance होते हैं आपको बस उसको set करना है वैसे और connection कर देना है connection किसका करना है सिर्फ zone connection बस और कुछ नहीं ठीक है और ये mode zone wiring का जिसको EOL mode कहा जाता है सबसे secure mode होता है जिसमें false alarm आने के chances 0% होते हैं क्योंकि false alarm कैसे आएगा आप खुदी समझेए जब तक वो resistance value उतनी detect नहीं करेगा वो आपका alarm देगा ही नहीं ठीक है तो इसी लिए कहा जाता है हमेशा मैं हमेशा यही समझाता हूँ जब कभी भी मैं trainings देता हूँ चाहे online चाहे offline कि आप जब कभी भी connections करें sensors का वो सिर्फ और सिर्फ EOL mode में ही होना चाहिए types of zone wiring so friends मैंने अभी आपको बताया था कि कितने टाइप की wiring taxicom systems में taxicom panels में आप कर सकते हैं तो सबसे पहले normally close नॉर्मली close टाइप की wiring आइधिंग पूरे इंडिया में सभी करते हैं सभी जितने हमारे installer partners हैं या जो हमारे नहीं भी है जो third party करते हैं जो taxicom करते ही नहीं वो सिर्फ नॉर्मली close टाइप में करते हैं उनको सिर्फ यही आता है लेकिन this is not the secured type of zone wiring यह आपको हमेशा परिशानी देती रहे हैं तो never try to use normally close type of wiring अगर कर रही है तो कोशिश करो एक zone पे एक ही sensor लगाओ अगर nc type में आपको करनी है एक zone में एक sensor लगाईए या फिर maximum दो loop करके इससे जैदा नहीं अगर हम multiple sensors लगा रहे हैं चार पांच छे साथ को limit ही नहीं है तब हम कभी recommend नहीं करते कि आप टेक्सी कॉम सिस्टम लीजिए हम हाँ जोड़ देते हैं कि सर टेक्सी कॉम मत लगाना क्योंकि पॉल सलाम 100% आएंगे दूसरे टाइप की वाइरिंग होती है नॉर्मली ओपन कुछ टाइप कुछ हमारे sensors होते हैं जैसे smoke detectors, heat detectors, gas leak detectors वो एनो टाइप के भी होते हैं तो आपको उन्हें नॉर्मली ओपन टाइप में program करना होता है तो वो भी option available होता है फिर एक आती है zone wiring double pole ठीक है eol mode जिसको सबसे secure mode कहा जाता है and triple eol so triple eol जो mode होता है यह सिर्फ और सिर्फ grade 3 type के sensors में हम connections करते हैं टेक्सी कॉम के पास ही सिर्फ grade 3 type के sensors available हैं पूरे इंडिया में किसी के पास भी grade 3 type के wired sensors नहीं है तो फ्रेंड्स आईए देखते हैं आप सबसे पहले नॉर्मली close type की wiring कैसी होती है तो नॉर्मली close type की wiring बस simply हमने एक sensor लिया alarm terminals बने होते हैं alarm terminal से wire ली और सीधा हमने zone पे connections कर दिये ठीक है अगर चार terminal का zone है जिसमें दो terminal alarm के हैं दो terminal tamper के हैं और नॉर्मली close type की wiring करनी है तो कैसे करेंगे फर्स्ट एंड फॉर्थ टर्मिनल अलाम टर्मिनल आपने sensor के पकड़े तू वायर लेके फर्स्ट एंड फॉर्थ टर्मिनल पे आपनी connection कर दिये तो यह अगर मैं आपको बता हूं तो यह एक पैनी बटन के connections यहां पे दिखाए गए हैं ठीक है तो पैनी बटन में किस तरह से connection किये जाते हैं अगर मान लीजिए आपके पास चार टर्मिनल का यह तो मैंने आपको जोन दिखाए अगर दो टर्मिनल के जोन है तो सिंपली आपकी दो वायर्स निकल के जो sensor से हम connection लेंगे और वो हमारे जोन में connection हो जाएगा ठीक है तो यहां पे चार टर्मिनल जोन ब यहां ग्रोक में connection दिखाया गया है नॉर्मली ओपन वो भी सेम होते हैं बस टर्मिन डिफ्रेंट हो जाते हैं अगर सेंसर में नॉर्मली ओपन टर्मिनल से लेकर फॉर्स्ट और टर्मिनल ऑपर connection हो जाएगा तेन आते हैं डबल पोल और फ्रेंड्स यह जो मैं आपको connection बता रहा हूं अभी मैंने आपको simply बताए है नॉन पावर डिवाइस के ठीक है तो नॉन पावर डिवाइस कौन-कौन से होते हैं तीन टाइप के नॉन पावर डिवाइस होते हैं फर्स्ट पैनिक बटन जिसका मैंने अभी आपको connection दिखाया लास्ट पीपीटी में दूसर टाइप के नॉन पावर सेंसर होते हैं शटर कॉन्टेक्ट जिनको पावर की रिक्वाइमेंट नहीं होती सिर्फ जोन कनेक्शन चाहिए थर्ड टाइप के सेंसर होते हैं तो ये तीन टाइप के सेंसर आते हैं जो नॉन पावर्ड सेंसर होते हैं जिने सिर्फ हमें zone connections करने होते हैं तो अब देखते हैं डबल पोल connections क्या होते हैं तो डबल पोल में कुछ नहीं होता basically double मतलब दो चीजे ठीक है इस तरह से ध्यान रखिएगा अब दो चीजे क्या क्या alarm and temper और alarm and temper on same zone अब जो टेक्सी कॉम के जो four terminal zone block होते हैं है ना जो चार terminals होते हैं zones में दो alarm के और दो temper के आप उनी sensors सॉरी उसी zone में आप double pole zone wiring connection कर सकते हैं ठीक है मतलब single zone में आपको alarm भी मिल गया और temper भी मिल गया wiring connection कैसे होगा बहुत simple है यह दो wires हमने alarm की connection कर दिया और next two wires हमने temper के connection कर दिये ठीक है तो एक ही zone में मैंने alarm भी ले लिया और temper भी ले लिया और कितने core wire मेरी use होई four core और यह दूसरे तरीके से दिखाया गया यह दो टाइप के क्यों दिखाया गया है यह आपको यहां पर अलग लग इसलिए दिखाया गया है फर्स्ट ये कौन से टर्मिनल से वायर ले रहे हैं यहाँ पर यह दिखाया गया है दूसरा दूसरे टाइप का एक पैनिक बटन है वहाँ पर आपको कनेक्शन कैसे करने हैं यह दोनों चीज़े सेल ठीक है तो मैं दुबारा रिपीट कर रहा हूं डबल पोल कनेक्शन क्या हो करना है तो मैं सिंपली इस तरह से कनेक्शन करूंगा एक सेंसर के दो अलाम टर्मिनल वायर उठाऊंगा और एड टर्मिनल में कनेक्शन कर दूंगा टैंपर टर्मिनल से वायर लोंगा और टी वाले टर्मिनल में कनेक्शन कर दूंगा तो इस इस कॉल्ड एज डबल पोल of powered sensor तो बहुत simple है connection जो zone के अभी हमने समझे है वो बिलकुल same रहेंगे क्या चीज एड़ हो जाएगी सिर्फ और सिर्फ power positive and negative है ना तो आईए समझते है left में जो ये connection दिखाए गए है ये दिखाए गए है capture PIR motion sensor की देखते हैं तो ये पहले हमारी हो गई दो पावर की negative positive negative positive और यहाँ पे भी negative positive अब double pole में मुझे connection करना है मतलब मैं alarm के terminals भी लूँगा और temper के terminals भी तो आईए देखते हैं double pole में अब zone connection ये alarm और ये temper same ऐसे ही दूसरे मेरे sensors के ये alarm और ये temper तो बहुत simple है मैंने जो अभी तक आपको बताया है friends अभी मैं आपको इसका सारा live demonstration भी दिखाऊंगा जो मैंने यहाँ पे अभी अपना setup कर रखा है वो भी आपको दिखाऊंगा पहले आपको मैं just basics बताना चाहता हूँ उसके बद live demonstration पे आपको दिखाऊंगा connections कैसे होते हैं तो अभी तक हमने जो connections समझे हैं वो समझे है double pole में powered and non-powered sensors के किस तरह से connections होते हैं अब हम देखेंगे double EOL तो यह मैं वैसे already आपको दिखा चुका हूँ first slide में कि double EOL में दो resistance double मतलब 2 और EOL मतलब end of line तो हमें दो resistance value use करनी होती है 4K7 2K2 और आप उस sensor को इस तरह से मतलब resistance को connect करके उस sensor को आप use कर सकते हैं EOL mode तो मैंने यहाँ पे तीन state बताएं थी secure active and tamper तो secure में आपको different resistance value detect होती है active में आपको different होती है और tamper में भी आपको different होती है और कौन-कौन सी है यह हम already समझ चुके हैं secure में आपको 2K2 value display होती है detection होती है या resistance की और जब आपका active state होता है तो 6K9 value detect होती है और जब tamper होता है तो infinite resistance value वहाँ पे होती है correct तो यह actual में आप view कर सकते हैं taxicon control system में through keypad या फिर through windtech software तो फ्रेंट्स यहां पे देखिए अब थोड़ा सा और elaborate करके दिखाया गया है क्योंकि यहां पिछली जो slide है यहां पे actual में sensor दिखाया नहीं था तो अगर हम sensor की बात करें तो sensor पे हम connections कैसे करेंगे अगर हम additional resistance लगा रहे हैं देखिए यहां पे हम जो resistance लगा रहे हैं वो लगा रहे हैं third party sensor में च्योंकि third party sensors में inbuilt resistance नहीं होते तब हमें additional resistance लगाने पड़ते हैं और वो लगाए कैसे जाते हैं यह देखिए alarm टर्मिनल में आप first terminal से लेके दूस्टे टर्मिनल पर लगाएंगे तो यह रिजिस्टर कौन सा हुआ 4K7 और जो next resistance है alarm terminal से एक टैंपर टर्मिनल पर आएगा यह रिजिस्टर है 2K2 तो आपकी रिजिस्टर इस तरह से connections होते हैं sensor में अगर कोई भी third party sensor को आप EOL mode में connection करना चाहते हैं with taxi con system ठीक है और अगर taxi con की sensors यूज कर रहे हैं जैसे capture PIR motion sensor देखिए सभी यहां करसर अगर मेरा देख पा रहे हैं तो यह capture PIR motion के अंदर in build resistance होते हैं मुझे यहां पर specifically कोई भी रिजिस्टर यूज करने की ज़रूरत नहीं है मुझे बस क्या करना है उस particular resistor value को select करना है and that's it बाकी मुझे simply connection कर देना है तो दो मेरी जो मतलब यहां पर मेरी कितनी कोर की wire यूज हुई टोटल four core two core for power और next two core for alarm and temper तो यह सबसे बड़ा benefit होता है double EOL wiring टाइप में मतलब double EOL wiring टाइप में आप two core wires से ही alarm as well as temper दोनों चीज़े ले सकते हैं ठीक है लेकिन अगर आप double pole में wiring करते हैं तो आपको alarm और temper के लिए four core cable चाहिए यह difference रहता है आपके two core इसमें कम लगते हैं अगर आप EOL mode में wiring करते हैं तो देखिए कितने सारे benefits हो गए number one आपके जो दो core cable है वो कम हो गई number two बार बार मुझे maintenance के लिए visits नहीं करने पड़ेंगे क्यों क्यों क्योंकि सबसे secured wiring है तो आपका intrusion detection system भी perfectly proper work करेगा without any false alarm ठीक है तो EOL mode में wiring करिए और सभी टेंशनों से free हो जाएंगे बार-बार मुझे intrusion के लिए अपना engineer भेजना पढ़ रहे है साइट पे उसकी जरूरत ही नहीं पड़ेगी अगर आप EOL mode में wiring करते हैं और अगर दो जोन का टर्मिनल है तो वो इस तरह से connection हो जाएगा ठीक है अगर चार्ट टर्मिनल का है तो first and fourth दो टर्मिनल में तो as it is connection हो जाएगा तो friends देखिए अब यहां पर दोनों चीज़े differentiate करके दिखाया गया है मतलब अगर मैं double pole में wiring connection करता हूं तो आपको क्या-क्या use करना पड़ेगा कितनी wires use करनी पड़ेगी और अगर मैं EOL mode में connection करता हूं जो right side में दिखाया गया है तो किस type से होगा तो आईए first of all देखते हैं यह PIR motion sensor है इसको मैं double pole में connection करता हूं तो मुझे total six core wire use करनी पड़ेगी है ना six core wire मुझे use करनी पड़ेगी और अगर मेरा two terminal का zone block होता तो मुझे दो zones use करने पड़ते क्यों एक zone मुझे use करना पड़ता alarm के लिए दूसरा zone tamper के लिए तो मेरे दो zones use होते लेकिन अगर मैं eol mode में use करता हूं अगर मैं eol mode में wiring करता हूं तो मुझे यहाँ पर total four core cable use करनी पड़ेगी और एक ही single zone से मैं alarm as well as tamper दोनों चीजे ले सकता हूं ठीक है तो इसी लिए eol mode में wiring connection करना सबसे बेस्ट माना जाता है अब फ्रेंड्स देखी triple eol में क्या होगा obviously triple मतलब three different resistance value पर detection होती है तो इसमें क्या क्या बेसिकली वो sensor detect करता है alarm state tamper state fault state वो fault भी detection करता है fault के साथ साथ masking भी detect करता है तो टेक्सी कॉम का एक grade 3 sensor आता है जिसका नाम है capture a20 PIR motion sensor ठीक है capture a20 PIR motion sensor जो हमारा grade 3 sensor है और जिसकी जो wiring होती है वो triple eol mode में होती है and the best part is मुझे अलग से कोई भी resistors use नहीं करने अंदर मेरे circuit के अंदर ही बस value को set करना है using dip switches और मेरा connection करने है that's it connection किसके करने है zone connection two core cable से zone connection हो जाता है और two core से power देना है बस और कुछ नहीं करने ठीक है so this is called as triple eol wiring connection तो यहां पर आप देखेंगे sensor अगर मैं first वाले पर आपको बताओ secure mode में आपका 2k2 value resistor detect करेगा जब device active है active मतलब जब मेरा sensor open हो गया या alarm state में है तब मेरा 6k9 value detect करेगा और जब tamper है तो infinite resistance इसके बाद अगर fault and masking अगर हो रही है तो masking पे 9k1 resistance value और fault पे 4k4 तो यह सारी आपको different different values detection होती है जोन्स पे तभी मेरा control panel वो particular signal वो particular alert शो करता है keypad पे तो friends यहाँ पे देखेंगे अगर different resistance value बताई गई है अगर आप normally close type में wiring करते हैं तो particular zone पे कैसी resistance value detection होती है अगर आप double EOL में करते हैं या triple EOL में करते हैं तो किस type की resistance value detection होती है तो सबसे secure mode माना जाता है double EOL अगर grade 3 sensor है taxicom का capture A20 PIR तो वो सिर्फ और सिर्फ triple EOL mode में ही connection हो सकता है वो NC, NO या double EOL mode में नहीं होगा जो grade 3 capture का A20 PIR motion sensor है वो सिर्फ और सिर्फ triple EOL mode में ही wiring connection हो सकता है यह प्लीज ध्यान रखिएगा We always recommend never use cat6 cable cat6 cable के बहुत सारे drawbacks होते हैं तो आपने जो भी use करनी है इधर 6 core और 8 core 0.5 square mm अगर site मेरी छोटी है 5000 या 10,000 square feet area है या 20,000 square feet area भी है तो 0.5 square mm more than enough इससे बड़ी अगर site है कोई factory है कोई warehouse है तो 0.75 या 1 square mm cable भी use कर सकते हैं हाला कि 1.5 square mm cable भी हम recommend करते हैं पर वो हम generally recommend करते हैं जहां पे आपका area 1.5 km या 2 km area इसमें होते हैं तब हमें इतनी gauge की जो value होती है wire की वो use करनी पड़ती है अदर्वाइस आपका 0.75 square mm cable में भी is more than enough to cover approximately 70,000 और 1,000,000 square feet area ठीक है तो टाइप्स अब जोन के टाइप्स क्या होते हैं तो फ्रेंड्स जोन टाइप्स पे जाने से पहले I want to show you the live demonstration of the panel तो give me one minute मैं एक बार वहाँ पे जड़ा प्रॉपर लाइट्स ओन कर देता हूं जस्ट मिनट कर दो सूकित कर देता हूं कर देता है तो स्क्राइब प्रॉपर दो सम्राइब कर देता है कर दो लू अर रेज तातर को दीपर दूब दो म कि अ की dus लिए टर ला क्र दध बिए विर्सा निपर रहन So friends now अब हम देखेंगे एक बार live demonstration मैं आपको दो ही type के sensors दिखाऊंगा क्योंकि दो ही type के आते हैं एक जो non-powered sensors है और दूसरा जो powered sensors है तो उनकी connections कैसे कैसे होते हैं तो आप सबसे पहले अपनी screen पे देख सकते हैं ये मेरे पास जो panel पढ़ा है ये है elite 24 control panel में अब elite 24 control panel को मैं cover open करता हूँ और इसे थोड़ा सा move करता हूँ camera के पास जिससे आपको अच्छे से थोड़ा नजर आ जाए I'm sorry अगर जो resolution है camera का वो इतना अच्छा नहीं है but just want to tell you ये मेरा elite 24 control panel PCB है elite 24 और अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर total 8 wired zones मुझे मिलते हैं zone 1, 2, 3 and up to zone 8 इसके साथ साथ अगर आप और थोड़ा देखेंगे मैं इसे बड़ा और tilt कर देता हूँ जिससे आपको अच्छे से नजर आ जाए zone 1, 2 terminal block है 2 terminals है zone 1 पर zone 2, again 2 terminals so इसी दरा से मेरे सारे zones 1 से लेकर 8 तब 2 terminal के मिलते हैं ठीक है और यह जो SMPS है यह 12 volt DC 1.5 ampere SMPS होती है अब इसके साथ साथ मुझे और क्या देखना है यहाँ पर aux positive and negative देखे aux का single terminal है positive and aux का negative terminal यहाँ पर देखे यह किसलिए use होते हैं जो powered sensor है उनको power कहां से मिलेगी aux terminal से मिलेगी ठीक है अब देखते हैं zone expander में zones कैसे नजर आते हैं तो यह हमारा 8XP zone expander है wired zone expander I believe आपको पता होगा अगर हम इसको open करता हूँ और थोड़ा से इस इस तरह से rotate करता हूँ अब आप यहाँ पर देखेंगे zone 1, 2, 3, 4 और उपर 5678 अब यहाँ पर देखें zone 1 में कितने तर्मिनल है चार पहले दो अलाम के next 2 टैमपर के अगेर zone number 2 में 4 तो सभी zones में 4-4 टर्मिनल है ठीक है तो यह जो मेरा device होता है यह grade 3 device कहलाता है और आप इसकी identification किस तरह से समझ सकते हैं जो यह cover होता है 8 XP expander का इसके अंदर की तरफ यहाँ पर sticker लगा होता है तो यहाँ पर लिखा होता है आना कि आपको शायद अच्छे से नजर ना आए और मैं कोशिश करता हूं कि आपको तो अच्छे से नजर आ जाए यहाँ पर लिखा है grade 3 ठीक है तो grade 3 जो मेरा device है मतलब यह zone expander इसमें कैसे connection होते हैं तो अभी तक हमने जो presentation में देखा था वो यही देखा था कि two terminal zone में कैसे connections कर रहे हैं और four terminal zones में कैसे connection कर रहे हैं तो आईए अब देखते हैं one by one पहले मैं आपको जो connections दिखाऊंगा वो दिखाऊंगा control panel पे जो zones बने हैं दो दो टर्मिनल तो मेरे पास एक sensor है जिसका नाम है wired shutter contact आईए देखते हैं तो फ्रेंड्स ये टेक्सी कॉम का wired shutter contact है आई बिलीब आप सभी को पता होगा जिन्नों ने नहीं देखा हुआ तो प्लीज आज देख लें ये और डी persons हमें मिलते हैं तो वो बोलते हैं अच्छा टेक्सी कॉम का shutter contact भी आता है टेक्सी कॉम का shutter contact आता है और ये बहुत time से market में है अट लीस्ट इसे कम से कम चार साल हो चुके है मार्केट में आए ठीक है तो अभी टेक्सी कॉम का जो shutter contact है अगर आप इसे गौर से देखेंगे तो इसमें दो वायर्ज है अलाम की और दो वायर्ज है टैमपर की अप कौन सी अलाम है और कौन सी टैमपर है ये कैसे पता चलेगा आपने क्या करना है मल्टीमीटर से continuity चेक कर ली आ है जिस भी दो वायर्ज में continuity आएगी वो मेरी टैमपर वायर होगी और जिन दो वायर्ज में continuity नहीं आएगी वो मेरी अलाम वायर होगे तो for example मान लिजे ये मेरी जो दो वायर्स हैं इस पर continuity नहीं आ रहेगी तो ये मेरी अलाम वायर होगे अलाम वायर कैसे connection करेंगे simply आपने इसे connect कर देना है zone number one ये रहा जी मेरा shutter contact का zone number one connection for alarm और ये मैंने किस type में wiring connection करा है normally close type wiring कोई मैंने resistance यूज नहीं किये और जो ये मेरा shutter contact आता है इसमें मेरा कोई inbuilt resistance नहीं आता ठीक है तो ये जो मैंने तभी आपको बोला था taxi com के 90% sensors में आपको inbuilt resistance मिलेंगे लेकिन इस shutter contact में आपको resistance नहीं मिलता तो ये wiring connection normally close type में मैंने कर दिया अगर मान लीजी मुझे इसका tamper zone भी बनाना है तो मैं ये जो tamper वाली wire है zone number two में connection कर दूँगा तो friends यहाँ पे अगर आप देखेंगे zone one alarm connection zone two tamper connection तो देख रहे हैं मैंने single sensor लगाया है अभी single sensor लगाने पे मुझे यहाँ पे दो zones consume करने पड़ गए एक alarm के लिए एक tamper के लिए और ये दोनों मेरे किस type में है normally close type की wiring में connections करे गए अब अगर मैं इसे zone expander में करता हूँ तो कहां पे करूँगा ये रहे मेरे दो अलाम के terminal zone one में मैं अलाम वाली wire लगा दूँगा यहाँ पे tamper वाली wire लगा दूँगा यहाँ पे तो इसको कहा जाता है double pole wiring connection अगर मैं zone expander में connection करता हूँ ठीक है और अगर मैं zone expander में नॉर्मली close type में wiring connection करता हूँ तो कहां पे करूँगा first and fourth first and fourth में नॉर्मली close type की wiring connection होगा clear इसे remove कर देता हूँ तो फ्रेंट्स अभी हमने देखा shutter contact के connections कैसे होते हैं सेम तरीके से आपको panic button के connections करने हैं या फिर अगर कोई third party magnetic contact है तो सेम तरीके से connections होगे आईए अब हम देखते हैं एक powered sensor connection मैं एक ले लेता हूँ यहाँ पे device हमारे पास है capture PIR motion sensor तो आप सभी को पता होगा कि टेक्सी कॉम ने new range PIR motions की launch करी है जिसको हाला कि दो साल हो चुके है market में आये हुए और वो कुछ इस तरह से दिखाई देता है correct ना हो अब इसको open करेंगे तो आप सभी को पता है नीचे अब screw नहीं होता simply आपको 90 degree में इसको move करना है unlock की तरफ और इसे slide करना है कैसे नीचे की तरफ नीचे की तरफ जब आप slide करेंगे इसको आप simply ऐसे open करेंगे ठीक है अब यहाँ पे अगर आप थोड़ा सा देखेंगे तो सबसे पहले यह कौन से type का sensor है Q15 यहाँ पे name लिखा हुआ है Q15 मतलब quad PIR motion sensor है जिसकी range है 15 मीटर ठीक है और यहाँ पे अगर देखेंगे तो यहाँ पे बताया गया है कि हर एक terminal block का मतलब क्या है कौन से terminal block यह वाल तो यह terminal block को आप यहाँ से निकाल सकते हैं निकाल के अगर आप थोड़ा इसको देखेंगे इस तरब तो यहाँ पे लिखा हुआ है negative positive a b c d e अब इनका मतलब क्या है वो यहाँ पे explain किया गया है ठीक है मतलब जीरो बोर्ड नेगेटिव फिर पॉजिटिव फिर दो जो टर्मिनल है a b वो अलांक के टर्मिनल है c d टैंपर टर्मिनल इसके साथ जो मैंने आपको इन बिल्ड रिजिस्टेंस की बात बताई थी वो यह रहे और टेक्सी कॉम पर यह already set होता है मैं point out कर रहा हूँ 2k2 4k7 यहां लिखा हुआ है टेक्सी कॉम सेट कैसे करना होता है मैं थोड़ा और इसको आपके कैमरे के थोड़ा नजदीक लेके आता हूँ जिससे आपको दिखाई दे तो यह आप वेल्यू देख रहे हैं जो मेरी already set है 2k2 4k7 पर ठीक है तो आपको simply connection कहां पर करने है a and d a से वायर लेंगे और d से वायर लेंगे और zone connection कर देंगे यहां पर और positive negative box plus minus पर connection हो जाएगा तो यह किस type की wiring हुई eol mode तो friends अभी हमने देखा था कि double eol mode में connection कैसे होता है इसी type से होता है a and d मैं दुबारा repeat कर रहा हूं a and d से वायर कर देंगे और zone पर connection कर देंगे अगर यह आपका zone expander होता तो a and d से वायर देते और first and fourth terminal पर connection कर देंगे तो जो बीच के दो terminal होते है four terminal zone block में बीच के दो terminal blank रहते है as it is उसमें कुछ भी नहीं करना थीक है अब आईए देखते है एक मेरे पस third party outdoor motion sensor है मैं इसे एक बार remove कर देता हूं थोड़ा यहां से अब देखते हैं third party sensors के connections कैसे होते है टेक्सी कॉम पैनल मेरे पास एक optics का outdoor PIR motion sensor है कुछ इस तरह से दिखता है तो आईए देखते हैं इसके connections कैसे होते हैं तो फ्रेंड्स यहां पर देखते हैं अगर देखेंगे तो यहां लिखा हूँ है 12V DC negative positive है ना बहुत clearly बता रखा है मतलब यहां से power हमें connection करने है negative यहां पर positive यहां पर और यहां पर लिखा हुआ है alarm MC तो यहां से आप दो wires लेंगे और simply अपने जोन पर connections कर देंगे तो मेरा मकसर जो था आपको third party sensors दिखाने का वो यह था कि taxicom एक ऐसा product है जो हम पूरे world में supply करते हैं UK में manufacturing होती है और पूरे world में supply होता है और we are compatible with all the other manufacturer sensors which are available in the market मतलब जितने भी sensors available है market में third party कोई भी brand के wired sensor वो सब आप taxicom panels के साथ simply लगा सकते हैं without any problem अधिक और sensor है taxicom का मैं last sensor जो दिखाने जा रहा हूँ हो जिसका नाम है सिस्मिक सेंसर हो कुछ इस तरह से दिखता है है तो मैं इसका cover मैंने already इसको unscrew कर रखा है तो इसका मैं cover open करता हूँ और आपको कुछ terminals दिखाना चाहता हूँ I hope आपको डजर आ रहा होगा बहुत सारे terminals है ना बहुत सारे terminals है बट हमें क्या करने है connections इसको power देना है और zone connection करना है तो यहां पर power का कहां बना हुआ है negative positive इसके बाद zone connection कहां बना हुआ है common and nc तो यहां पर zone terminal number one and two for power and common and nc five and six terminal for zone तो दो wires यह zones के उठाएंगे और यहां पर connect कर देंगे और यहां से negative positive लेंगे aux plus minus से power लेंगे तो यह रहा टेक्सी कॉम का सिस्मिक सेंसर का connection तो फ्रेंड्स मैं हमेशा एक बात पर जोर देता हूं कि आपको ज्याद नहीं करना कुछ भी ठीक है आपको simply करना क्या है concept समझना है अगर concept समझ में आ जाता है तो आपको मैं literally बता रहा हूं कि आपको कुछ और समझने की जुरूरत ही नहीं रह जाती क्यों क्योंकि गर concept समझ में आ गया इसका मतलब है कि आपको पूरा fundamental समझ में आ गया intrusion detection system का इसकी बाद चाहे कोई भी टाइप का sensor आ जाये आप उसका simply connection कर सकते हैं जैसे हम optics के beam detectors की connections करते हैं अपने पैनल के साथ optics में curtain sensors आते हैं जो outdoor sensors के लिए specialized हैं है na optics company तो वो सारे टाइप के sensors के आप connections हमारे control panel में कर सकते हैं चाहे आप उसको eol mode में चाहते हो वैसे कर लो eol mode में आपको धियान रखना पड़ेगा कि आपको वो resistance value वहाँ पर match करवानी पड़ेगी अगर नहीं है तो additional resistance लगाना पड़ेगा नहीं तो nc टाइप में तो अल्रेडी हम connection कर ही सकते हैं without any resistance correct तो आईए चलते हैं अपने presentation पर so I hope आपको concept clear हुआ होगा कि अगर हमें दो terminal zone पर connection करने है तो कैसे करने है normally close type में connection कैसे करने है double pole में connection कैसे करने है और double eol में connection कैसे करने है ठीक है अब आपने देखिए connections तो कर दिये control panel पे hardware terminals पे आपने zone 1 2 3 4 ऐसे सारे connections कर दिये लेकिन control panel को बताना भी पड़ेगा कि zone 1 पे क्या लगा है zone 2 पे क्या लगा है है ना उसके according की तो वो perform करेगा वो output देगा मतलब zone 1 पे मान लीजिए आपने shutter contact लगा है तो shutter contact कहां लगता है main door पे entry exit पे इसका मतलब है कि main door पे जो भी person आएगा या जाएगा उसको हमें थोड़ा delay time देना पड़ेगा और अगर मान लीजिए zone 2 पे आपने penny button लगा रखा है तो penny button का क्या काम होता है जैसे ही press होगा alarm बजना चाहिए और notification कस्टमर के पास जाना चाहिए तो यह जो चीज होती है इसको बोला जाता है zone type मतलब उस zone को किस type का आपने program किया है या करना है तो वो हमें अब समझना पड़ेगा हालां कि taxicom में बहुत सारे zone types होते हैं पर हम majorly five या six zone type ही use करते हैं वो क्या-क्या है आईए वो समझते हैं तो फ्रेंड्स सबसे पहले zone type आता है PA audible तो PA audible जनरली हम देते हैं पैनिक बटन को जिसका मतलब होता है जब कभी भी PA audible zone trigger होगा तो immediate आपका main sounder activate होगा और मुझे alarm मिलेगा notification भी मिलेगा कस्टमर को अगर उसने कोई mobile app या GSM module ले रखा है ठीक है मतलब instant alarm होगा जब कभी भी ये zone trigger होगा without any delay उसे कहा जाता है PA audible PA silent PA silent का मतलब क्या होता है ये भी immediate trigger होगा लेकिन ये sound नहीं करेगा silent लिखा है न मतलब शान्त रहेगा लेकिन कस्टमर को notification मिलेगा और अगर कोई CMS station बना रखा है monitoring station तो उनके पास भी alert जाएगा लेकिन locally कोई भी sound alert नहीं होगा T-pad से भी कोई sound alert नहीं आएगा उसको बोला जाता है PA silent ये generally European countries में bank जो banks होते है financial institutes होते हैं उनके managers cashier areas में PA silent program किया जाता है देन उसके बाद एक zone type आता है guard सो guard हम किनको देते हैं ये generally दिया जाता है fixed windows को तो guard किस तरह work करता है जब कभी भी मेरा system armed होगा उसके बाद अगर ये zone trigger हुआ तो immediate alarm होगा देखो मैंने यहापे नई चीज़ यूज करी कि system armed होना चाहिए armed का मतलब है मैं जैसे आप अपनी गाड़ी में जाते हैं तो lock unlock करते हैं अपनी गाड़ी को remote से वैसे ही मेरा system भी lock unlock होता है यह न फई intrusion detection system आपने लगा दिया अपनी घर पे लेकिन उसको activate तो करो उसको turn on तो करो या इसको और बोल जाता है इसको armed तो करो ठीक है armed होगा तो मतलब अब इसके बाद अगर कोई भी sensor से मुझे alert मिला मेरे control panel को तो वो immediate alarm देगा या जिस type का भी zone type है वो उसके according work करेगा entry exit 1 और entry exit 2 क्या होते है यह generally दिये जाते है main doors को जहां से person जो owner होते है main door से entry ए exit करते है तो इसमें हमेशा मुझे delay time मिलता है अब delay time कितना होना चाहिए depend करता है customer की requirement पे कोई कहता है मुझे 60 seconds का delay time दे दो कोई कहता है मुझे 120 seconds का time delay दे दो कोई 30 seconds का बोलते हैं तो depend करता है accordingly आप वहाँ पे changes कर सकते हैं guard access अब guard access क्या होते हैं जैसे अगर हमने door open किया door पे हमने magnetic contact लगाया है door open करते ही सामने PIR motion आ गया PIR motion अगर हमने guard में रखा हुआ है तब वो immediate alarm दे देता है लेकिन अगर हमने PIR motion को guard access में रखा तो guard access में रखने से क्या benefit होता है जब हम door open करते हैं तो हमें concert delay मिलता है entry delay है ना तो guard access में वो PIR motion भी वो delay time follow करने लग जाता है मतलब अब मैं आपको scenario explain करके बताता हूँ practically मेरे घर में मैंने door पे door contact लगा रखा है entry करते ही सामने PIR motion आता है तो PIR motion को मैंने program किया guard access जैसी मैंने door open किया entry delay time start हो गया मान लिजी 45 seconds का entry delay time तो जैसी मैं entry मैंने किया PIR motion के सामने आया PIR motion ने भी मुझे detect किया लेकिन उसने alarm generate नहीं किया क्यों क्योंकि entry delay time start हो चुका है तो same delay time 45 seconds का ये भी follow करेगा PIR motion अब मेरे पस 45 seconds का time है मैं जाके keypad पे system को disarm कर दो ठीक है तो मतलब guard access time delay follow करता है कौन सा entry door का और अगर in case door open ही नहीं हुआ और कोई सामने आ गया PIR motion के तब वो immediate alarm देता है ये feature होता है guard access का राइट तो ये friends यहाँ पे खेर इसके बारे में बता रखा है कि ये zone type का मतलब क्या है और इसको possibly कौन कौन से application areas हैं जहाँ पे हम इन्हें use कर सकते हैं तो panic button के बारे में बताया हुआ है कि be audible रखे जाते हैं तो ये आप सारा एक बार go through करिएगा at the end जब आपको presentations और recording मिलेंगी तो आप इसे एक बार go through करिएगा तो आईए friends अब हम देखते हैं विंटेक software में quickly zone types कैसे set करते हैं कोई particular zone का ठीक है तो मैं आपको विंटेक software पे लेके जा रहा हूं तो विंटेक software आपको डाउनलोड करना है free of cost अवेलिवल है texie.com www.texie.com पे जाके आप free of cost डाउनलोड करिए आपकी पास अगर control panel भी नहीं है ना आप तब भी विंटेक software से बहुत कुछ learn कर सकते हैं देखिए अगर किसी में किसी को मतलब अगर मन हो किसी चीज को learn करने का क्योंकि learning की कोई age नहीं होती तो वो आप कभी भी कर सकते हैं लेकिन वो जजबा होना चाहिए तो विंटेक software में जाके आप एक वैसे ही profile बनाके उस चीज के बारे में learn करेंगे तो आपको 30-40% information तो व प्रिंटेक software में profile कैसे बनाते हैं new पर जाके यहां पर आप नेम दे देंगे लोकेशन एड्रेस बगरा डाल देंगे देन पैनल डिटेल्स में जाएंगे अब पैनल यहां पर टाइट कौन सा पैनल है एलीट मेरे पास अभी 64 है तो एलीट 64 कौन सा वर्जन है मेरा वर्जन 5 है और यहां पर simply add कर देंगे तो अभी देखी मैं अभी connected नहीं हूँ अभी तो जस्ट मैंने एक blank profile बनाया है left side पर देखेंगे bottom left side पर offline ready आ रहे हैं बतला अभी मैं connected नहीं हूँ ठीक है तो only Vintec software से भी आप at least 30 to 40% learn कर सकते हैं intrusion system of taxicom अब देखिए मैं zones पर जाता हूँ इसको maximize करते हैं अभी हमने जो अभी समझा elite 24 पैनल पे या elite 64 दोनों एक ही है मतलब थोड़ा बहुत difference है वस तो उसमें हम zone programming अब करने जा रहे हैं ठीक है तो हमने अभी क्या क्या चीज़े देखी हमने अभी जो समझा presentation में connections कैसे करने है zone wiring कैसे करनी है और zone type क्या करना है तो अब मान लीजी मैं क्योंकि मैंने जो एक्जामपल लिया था स्टार्टिंग में मैंने एक रेजिदेंस का लिया था टू बीच के हाउस 1000 स्कूर फिट एरिया तो डोर zone 1 पे मैंने एक magnetic contact लगाया हुआ है आईए उसको program करते है zone 1 तो यहां पे zone type होता है तो इसको आपने सिलेक्ट करना है as a entry exit 1 इसके बाद zone wiring अगर आप normally close में कर रहे हैं तो देखिए normally close अगर आप double pole EOL में कर रहे हैं तो double pole EOL और इसको आप कस्टमाइज नेम दे सकते हैं zone text में जैसे मैंने लिख दिया main door 1 अब zone 2 पे मान लीजी मैं लगा रहा हूँ panic button तो आईए panic button program करते हैं तो zone 2 सिलेक्ट करेंगे zone type आपका PA audible zone wiring यहां पे मान लीजी मैंने normally close वाला zone wiring कर रखा है ठीक है और यहां पे मैंने नेम दे दिया पास्टर बेड्रूम पैनिक बटन zone 3 पे मान लीजीए मैंने दिया है PAR motion sensor ठीक है तो आईए उसको program करते हैं तो zone type guard access zone wiring double pole EOL ही रखना चाहता हूँ क्योंकि मैं capture PAR motion यूज़ कर रहा हूँ और मैंने यहां पे दे दिया लॉबी PAR motion sensor यह कस्टमाइज नेम क्यों देती है क्योंकि जब कस्टमर को अलाम नोटिफिकेशन मिलते है न तो उने यह कस्टमाइज नेम भी जाते हैं और जब आपको कीपैट पे डिस्पले पे आता है तो आपको यह कस्टमाइज नेम के साथ अलाम शो करता है आइडेंटिफिकेशन करना इजी होता है ठीक है इसके बाद अम आली जीए मैं लगा रहा हूँ vibration sensor कहां पे fixed window पे तो vibration sensor को हम guard पे program करते हैं जरूरी नहीं है कि आप इसको guard पे ही करो आप इसे पे audible भी कर सकता हूँ कोई hard and fast rule नहीं है कि vibration sensor guard पे ही होगा ऐसा कुछ नहीं है ठीक है तो zone number 4 पे audible कर दिया यहाँ पे मैं क्या लगा रहा हूँ vibration sensor और इसको मैंने मालनी जी program किया है sorry zone wiring करी है normally close type तो यहाँ पे मैं लिखूंगा side window study row तो friends देखा यहाँ पे कि कितना simple होता है आपको programming करना तीन चीज़े बहुत important होती है जब आप कभी भी wiring जो सॉरी wired zone program करते हैं तीन चीज़े क्या number one zone type number two zone wiring number three zone text यह बहुत mandatory होता है टेक्सी कॉम intrusion system में जब कभी भी आप wired zone पे working कर रहे हैं ठीक है एक और चीज़ एक और टाइप का sensor आता है जो capture A20 PAR जो triple EOL पर program होता है मान लीजी उसको मैं कहीं पर लगा रहा हूं घर में बहुत high security area है जहां पर मेरे high value assets jewelry रखी जाती है और जिसको मैंने बोल्ड रखा है inside door ठीक है तो आईए वहाँ मैंने zone number five select किया उसको मैंने पी audible पे रखा immediate alarm चाहिए zone wiring होगा ट्रिपल यह है ठीक है ट्रिपल यह है यह किसके लिए है सिर्फ और सिर्फ capture A20 PAR motion sensor के लिए zone text मैं दे देता हूँ inside room PIR motion correct so friends यह होता है complete zone wiring and zone type हाना कि बहुत से अलगलग type के zone types टेक्सी कॉम में defined है अगर आपने कोई tamper zone बनाया है तो उसके लिए आपको tamper रखना है यह देखिए यहाँ पर मान लीजे मैं next zone zone number six बनाता हूँ tamper zone तो आप zone type tamper select करेंगे ठीक है तो यहाँ पर बहुत सारे zone types होते हैं हाना कि हम use पांच या छे या maximum seven करते हैं इससे जएधा हमें जरूरत नहीं बढ़ती लेके requirement अगर हो तो हम use भी करते हैं तो let's move on to our presentation friends यहाँ पर खेर वो सारे बता रखे हैं zone type कुछ attributes के बारे में बता रखा है कि attributes किसलिए use होते हैं तो मैं आपको बस एक information दे देता हूँ जैसे अगर हमें zone को bypass करना है या फिर हमें जब customer जो end customer है अपने आज बहुत अच्छे से समझा कि पहले तो हमने देखा कि zone terminals कितने type के आते है टेक्सी कॉम में और उसमें हम कितने type से wiring कर सकते हैं वाइरिंग करने के बाद उसका zone type कैसे set कर सकते हैं फिर हमने एक live demonstration देखा कि हम actual में connections कैसे करते हैं zones में कुछ third party sensors के connections भी हमने देखे और हमने लास्ट में देखा कि हमने विंटेक software से किस तरह से programming करी उन सभी zones की right so let me unmute everyone guys hopefully आपको आज का session समझ में आया होगा पूरदर शींग आपका को सभी में आपका को एक सब्सक्राइब प्रेंड्स प्लीज एक एक करके अन्म्यूट करकी you can ask your questions अगर कोई आपके doubts हैं या questions है related to the today's topic प्लीज topic change मत करियेगा it's a request अगर आज के related कोई questions हैं please let me know hi shibu, ribu yes sorry my question actually outside so then you don't mean to ask me okay I wanted to ask about the fire alarm system to siren siren related to like the texicon siren you are using not siren I am talking about detectors fire detectors fire detectors so fire detectors देखे दो type के होते हैं एक होता है conventional और एक होता है relay base तो अगर conventional यूज कर रहे हैं तो वो आपको op1 में connection करना है texicon का कोई भी premier elite series panel है तो total आप 10 quantity use कर सकते हैं in loop और अगर आपको 10 से ज्यादा की requirement है then आप relay base वाला smoke detector आता है four wire Apollo या system sensors कोई भी make का भी use कर सकते हैं जो आप zone पे connection कर सकते हैं तो वो four wire होगा वो four wire होगा और zone पे आप maximum दो loop कर सकते हैं एक zone पे दो से ज्यादा एक zone पे दो loop I couldn't get it how how I get normally close normally close type का series connection बना के आप एक zone पे दो connections कर सकते हैं तो sensors मतलब end of line नहीं होगा नहीं उसमें end of line नहीं है वो नॉर्मली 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 क्लोस टाइप की वायरिंग होगी एंसी और कॉमन टर्मिनल बने होंगे वहां से दो wires लेके आप सिंप्ली zone पे connection कर देंगे और एक लूप कर रहे हैं कि 10 maximum four wire में नई two wire अगर होते हैं जो conventional smoke detector होते हैं वो 10 quantity लगा सकते हैं एक लूप में जिसका connection होता है ox plus and op1 और यह जो fire होंगे कितरे detectors हम लेके जा सकते maximum two wire वाले आप लेके जा सकते हैं every 33 meters पर आपको लगाना है maximum 30 to 40 meters और जो आपका four wire होते हैं वो not more than 50 to 60 meters so you can have 30 to 40 detectors in one loop or four wire four wire sir aap maximum two sensors two fire detectors loop करके लगा सकते हैं at a distance of 50 to 60 meters only two एक जोन फे and how many how many wired zones we have all the eight zones we can use all the eight zones हाँ exactly जितने आपके zones available है पैनल में जितनी capacity है मान लीजी आपका बदा पैनल है 168 तो आप जितने zones है उतने ही zones पे आप smoke detectors heat detectors combination of both लगा सकते हैं कोई problem नहीं और एक एक zone में आप कह रहे हैं कि four wire के मेरे दो डिटेक्टर ही लगेंगे दो ही लगेंगे करेक्ट और अगर मैं two wire में जा आँ तो मैं ten ten लेके जा सकते हैं two wire में तो आप ten से जैदा नहीं जा सकते कोई भी पैनल हो चाहिए और उसमें different zones में ten ten लगाके I can make different zones if I have got more quantity correct correct और फोर वायर में restriction है और वायर नहीं two wire में restriction है two wire में आप 10 quantity ही लगा सकते है four wire में आप every zone पे दो दो sensor लगा सकते हैं अगर आपके 40 zones है तो 8080 80 अप sensors लगा सकते हैं हर एक zone पे दो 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 at a distance of 50 to 60 meters when you say distance of 50 to 60 meters what do you mean by here 50 to 60 meters उस्टेक्टर का zone से distance जो है वो 50 to 60 meters जोना चाहिए not more than that अच्छा उसका जो वायर का दिस्टेंस है आँ वायर का दिस्टेंस है okay आट स्टेंस है और इसमें इसमें four wire में भी कोई end of line नहीं और two wire में भी two wire में आपकी दो रिजिस्टर्स यूज होते है hundred ohm and one kilo ohm का four wire में कुछ नहीं होता okay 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 because I have got a house where I have a no problem तर मेरा क्वेस्टर कर लीजेगा अगर in case आपकोई डाउट होता okay over the phone मेरा मेरा क्वेस्टर्स यह है कि अगर मतलब जिसमें चार तर्मिनल रहते जोट पे अगर अगर अपका टेंपर और अलार्म दोनों लगा रहे हैं तो वहां पर जोन टाइप क्या रखेंगे कि डबल पोल यह यह अगर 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 चार लगा रहे हैं जस्ट अ मिनट में आपको एक बार शो दुबारा करता हूं अग्ोर वहां पर डबल पोल आयगा देखिये यहाँ पर डबल पॉल अबलिक योफ अगर अगर अपने पास ल Zoet इसे अगर आप ऑप घ्रड़ का दूर करें नार्मौर मौन रहा है अपने पास को ईसको नोडशार एकल लाएगा है जोन वन पे तब आपको डबल पोल में ही रखना है कि अगर यह अपना चोटा वाला पैनल जोन वाला तुद मैंने एक और दो यूज कर लिया एक जोन जाने एक जोन और एक जोन और एक लिए ट्वेंटीपोर पैनल में डबल पोल आप नहीं ले सकते क्योंकि वहां पे प्रौट का जोन बना है चाहत थमिनल कद नहीं है दबल फोल के लिए आपको फोर्य टर्मिनल जोन होना ज़रूरी नहीं है ऑफ अस दरकूर टर्मिनल नहीं है तो दोन यूज करेंगों और लिएट हैम समय क्लोड टाइक है कि ऑद कर दोन नोर्हें को दिखाता हो कि एका vendo म तो रहते सब में पैनल में दो टर्मिनल जोन है तो एलीट 24 पैनल में और एलीट 64 पैनल में आप डबल पोल यूज नहीं कर पाएंगे क्योंकि वहाँ पे हैं इसिर्फ दो टर्मिनल जोन लेकिन अगर आप एलीट 24 एलीट 64 के साथ एक्सपैंडर लगा रहे हैं तो एक्सपैंडर के जून तब डबल पोल में यूज कर सकते हैं जो दूब मतलब अलाम कि पट्ट मझें जाएगा और फेंपर जो है टू और त्री नहीं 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 अलाम जाएगा वंन ट्व में टैंपर जाएगा ट्री एंट पॉर्ट में यहां पर मैं भी दिखाता हो दुबारा तो जहां पर ए लिखा है वो अलाम के टर्मिनल है और जहां पर टी लिखा है वो टैंपर के टर्मिनल है तो जहां पर टार्मिनल है तो यह हो जाता है डबल पॉल हाई रोगू है अच्छी मैं कोश्चन इस कि वह इस दिफरेंच बिट्वें गार्ड अगार्ड एक्सें वह इस दिफरेंच बहुत सिंपल होता है जब मैंने एक माली जी मैंने पी आयर मोशन लगा रखा है और एक मैंने दूसरा पी आयर मानलो मैंने लगा रखा है गार्ड एक्सेस पर अब पहला पी आयर मोशन का मैं आपको एक्जाम्पल बनाता हूं कि अब म्यूट कर दीजिए इस सभी सभी म्यूट कर दीजिए तो बिच पर स्टार्टिंग ना थे कि तो दीगे मैं एक बड़ दुबारा से आपको एक्जाम्पल दे रहा हूँ गारड काई गारड एक्सेस का गारड एक्सेस बेसिकिली जो होता यह पी आयर मोशन को दिया जाता है तो यह क्यों दिया जाता है जिससे फॉर residence पे मानली जी एक magnetic contact है जो main entry exit door पे लगा है जब कभी भी owner वो door को खोल के आता है आते ही वो सामने उसको PIR motion detect कर लेता है ठीक है तो अब क्या होगा अगर PIR motion में एक guard पे रखा है तो guard वाला जो PIR होगा वो immediate alarm दे देगा मतलब जैसे door open हुआ entry exit door से तो उसे delay time मिल गया लेकिन guard जो PIR था उसने immediate alarm दे दिया तो alarm बच जाएगा लेकिन अगर मेरा वही PIR motion guard access पे है तो जब मैं door open करूंगा delay time start होगा PIR जैसे detect करेगा वो भी वो delay time follow करने लग जाएगा और alarm नहीं देगा कब तक entry delay time खतम होने तक तो यह difference रहता है guard और guard access पे तो वो PIR जो door open करते ही सामने मिलते हैं ठीक है जिससे alarm आने के chances होते हैं उनको हमें guard access में रखना चाहिए तो आइए आपको समझ में आया होगा कि क्या डिफ्रेंशन को दो में यह से अगो वो I got it अच्शोण आपको समझ में आया होगा वांड्रे का ट्रेजम पे रहेगा यह जिता स प्रक्रामएं प righteousness two okay our club okay and my last question is double UL and double bald double William double pulp I know also February it is double morte well oblique well but in driving you said these both are the different in wiring type so generally जो आप पूछ रहे हैं इस अगें फिफ्टी पर्सेंट अफ तुड़े सेशन अगर वो मैं अभी करने लगूंगा तो मुझे अटलीस कम से कम पंदरा से बीस मिनट और लग जाएंगे आप यह काम करिए मुझे कॉल मी अगें मैं आपको ओवर दो फोन समझा पाऊंगा डबल पॉल और डबल यूल में क्या डिफरेंस रहता है इन शॉर्ट में बस यह बता सकता हूं कि डबल पॉल में कोई भी रिजिस्टर यूज नहीं होता डबल यूल में रिजिस्टर किलम हो जाते हैं अगर मैं डबल Pray कर रहा हूँ और इसके साथ साथ मेरे सा अगर मैं डबल यूम बाएर कनेकिशन करता हूँ अगर मुझे यूट-へ olsun जाते ओं यह major difference होता है वाकी working में आपको थोड़ा अगर मुझे आप call करेंगे मैं आपको तब बतापा हूँ ओके ओके बुजी थैंक यू थैंक यू वेरी बुजी कोई और questions हो प्लीज लेट मी नो ओके friends अगर कोई और question नहीं है ता मुझे session wrap up करना होगा तो I believe आपको आज का session समझ में आया होगा और I hope ऐसे ही interesting session में और लेके आता रहा हूँ so thank you so much for attending today's session and have a nice day okay thank you thank you